ब्रजेश नागपाल जी, स्वागत है आपका।
हाँ, मैं कुछ बोल सकता हूँ क्या?
जी बोलें ब्रजेश। हाँ सर, श्योर बोलिए।
हाँ, मैं एक, एक, हाँ सर, एक्चुअली मैं पहले भी एक बार आया था, तो देखो मैं एक बात को मानता हूँ आपकी सारी बातें अ, जो गलत है वो गलत है, जो सही है सही है।
हम्म।
लेकिन जहाँ एक बार मुझे कंफ्यूजन यह हुई थी कि जैसे हमारे अ, बाबा राव जो भीमराव अंबेडकर जी हैं, उनको मैं बहुत मानता हूँ, आप भी मानते हो, सब मानते हैं,
हम्म।
बाबा साहब, बाबा साहब।
संविधान उन्होंने लिखा। बाबा साहब, ठीक है ठीक है, सॉरी।
हम्म।
तो आ, उन्होंने अपने संविधान में ये भी लिखा कि किसी को भी आजादी है, वो कोई भी अपना धर्म जिसमें वो आस्था रखता है, जिसमें उसका विश्वास है, जिसमें उसका मन है, जहां उसको अपने मन को शांति मिलती है।
हम्म।
At the end of the day तो मतलब यही है ना कि मन को शांति मिलनी चाहिए।
हम्म।
आ, तो वो अगर कोई सा भी धर्म उसको अपनाए तो उसमें कोई रॉन्ग नहीं है, क्योंकि उन्होंने खुद ये संविधान में ये चीज लिखी है। तो मुझे लगता है कि हमें अ, धर्म को जो है ना।
सर देखिए सर ठीक है सर, एक मिनट यहाँ पर सर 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 देखिए अ, सर मैं मैं आपकी सिर्फ एक एक बात को अपोज करूंगा, आप बातें कह रहे हो वो ठीक है, लेकिन आपने कहा नहीं कि मन अल्टीमेटली उनका कहने का मतलब <laughs> मन को शांति था।
नहीं तो इससे प्रॉब्लम क्या है? इनको इनको क्या प्रॉब्लम है ब्रिजेश भाई को?
देखिए मन को शांति नहीं था। अ, बाबा साहब ने जो कॉन्स्टिट्यूशन दिया वो एक सेक्युलर और <laughs> सेक्युलर कॉन्स्टिट्यूशन है, और हमारी कंट्री है वो डेमोक्रेस डेमोक्रेटिक कंट्री है, और डेमोक्रेसी में यही खूबसूरती होती है कि वहां पर हर मान्यता वाले इंसान को वो जो जिस भी चीज को प्रैक्टिस करना चाहता है वो प्रैक्टिस कर सकता है, उससे फर्क नहीं पड़ता है।
हम्म।
लेकिन दूसरी बात ये भी है, बाबा साहब ने ये भी कहा है कि साइंटिफिक temperament को बढ़ाया जाए। मान्यताओं को खुली छूट इसलिए दी जाती है, अगर कोई इंसान अंधविश्वासी है, अगर वो वैसे माहौल में पला बड़ा है, लेकिन अगर वो या गलती कैसे भी करके वो अगर अंधविश्वासी बन गया है, अगर हम ये इतना लचीलापन नहीं रखेंगे, अगर मान लो सभी रैशनल भी हो गए, तो उस पे कहीं ना कहीं वो लोग कुछ उसको परेशान ना कर दें, उसको चोट ना पहुंचा दें, या उसकी मान्यता अ, इस तरीके से अ, क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है ना कि किसी की मान्यता है और एकदम उसको कठोरता से अगर अपोज किया जाए, हो सकता है कि वो इंसान मेंटली फ्रस्ट्रेटेड हो जाए या पागल हो जाए या वो कुछ उल्टा सीधा कर ले। तो इसीलिए किसी मान्यता जो है उसका एक बेहतर तरीका होता है criticism. इसलिए बाबा साहब ने प्र- प्रावधान डाला है कि आप साइंटिफिक temperament को बढ़ाइए, आप साइंटिफिक temperament के साथ आप जो गलत चीजें हैं उनका विरोध करिए, ये चीज है। तो सर आपको ये भी तो समझना चाहिए ना।
हम्म हम्म, नहीं मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ, वो बात आपकी ठीक है।
हुँ।
अच्छा, मेरा एक क्वेश्चन और था, मैंने एक चैनल है उसका नाम नहीं लूंगा, तो वहाँ पे वो हिंदू राष्ट्र चैनल है वो, तो अ, उसमें एक बात बोली थी, तो मुझे आपसे वो क्लेरिफाई करना था कि उन्होंने बोला कि जब लास्ट में जब ये अंत हुआ उनका, ऋषि मुनि थे जिस टाइम जो उनके अनुसार थे, ठीक है, तो उन्होंने अपने वेद में या ग्रंथ में ऐसा लिखा कि अब के बाद अगर कुछ भी अगर इंसान को मानना है ना, तो वो किसी के भी लिखे हुए, अगर किसी ने गलत लिखा है या कोई अ, लिखता है गलत किसी बारे में, उसको मानने से पहले अपना विवेक और तर्क पे अगर जो चीज खरी उतरती है ना, उसको मानो। तो मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि ऐसी कोई रेफरेंस है कहीं पे कि ये उन्होंने बोला था?
सर सर अगर ऐसा होता ना तो सबसे पहले सोचिए कि अगर ऐसा होता तो सबसे पहले तो वो हिंदुइज़्म जो ब्राह्मण धर्म है सो कॉल्ड इसको ही ख़ारिज कर देता क्योंकि यही यही तर्क पे खरा नहीं उतरता ना। तो सबसे पहले अगर ऐसा लिखा होता और हाँ।
आजाद। हम्म।
जी, कुछ कहना चाह
ये तो ऐसा कहीं लिखा नहीं है सर, मगर आप ये हिंदू राष्ट्र चैनल देखते हो क्या वैसे आप ये?
हाँ, ये भी अच्छा सवाल पूछा इनसे।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, नहीं देखो, मैं, हाँ बिल्कुल देख,
तो आप आप आ, एक मिनट एक मिनट सुनो ना। हाँ सुनिए ना, देखिए सबसे पहले तो आपने कहा कि संविधान में ऐसा लिखा है, तो भाई हम तो किसी को ये नहीं बोल रहे हैं ना कि तुम अपने धर्म को मत फॉलो करो। हम तो जो धर्म की सच्चाई है वो दिखा रहे हैं। अब जब ये अब सामने वाले को दिख गया कि उसका धर्म जो भ्रामक है, उसके बाद भी करना है, तो कई ऐसे मूर्ख होते रहते हैं, उससे हमको लेना देना नहीं है। दूसरी बात है, ये हिंदू राष्ट्र वैसे के बारे में क्या विचार है वैसे आपके सर?
बिल्कुल मैं बताता हूँ आपको, मेरे विचार देखो बिल्कुल सीधे हैं, ठीक है। मैं बचपन से, जो मेरे पापा मतलब हैं वो aryasamaj को मानते थे, मैं वहां पे बचपन से जो मेरी अ, धारणा बनी है, जो मेरा अ, एक विचार बना है, ठीक है, वो बचपन में ही होता है हर किसी का विकसित।
हम्म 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 हम्म
तो मैं जो चीज मैंने आपको पहले आते ही बोली, जो चीज गलत लिखी है, अगर किसी ने गलत लिखी है तो वो गलत है, मैं उसको गलत मानता हूँ।
हम्म
और अगर वो कोई चीज सही लिखी है जो मानवता के लिए सही है, जो इंसान को,
हम्म हम्म हम्म। हिंदू राष्ट्र के बारे में क्या है पूछा मैं। हिंदू राष्ट्र के बारे में क्या विचार है आपके?
हिंदू राष्ट्र के बारे में अगर कोई, हाँ मेरे विचार ये हैं कि अगर कोई यूनिटी की बात करता है, एकता की बात करता है, और वो,
नहीं नहीं, भारत हिंदू राष्ट्र होना चाहिए कि नहीं सर? मैं सवाल पूछता हूँ, अ, कुछ आप कहीं और जा रहे हैं। ऊधो का पूछता हूँ, जो माधो है उसका बता देते हो आप।
हाँ
भाई हिंदू राष्ट्र होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, बस ये पूछ रहा हूं मैं आपसे।
नहीं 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 नहीं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। मेरा मानना ये है कि ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि हिंदू राष्ट्र होना चाहिए।
मतलब सेक्युलर रहना चाहिए ना इंडिया, इंडिया सेक्युलर रहना चाहिए,
हाँ बिल्कुल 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 रहना चाहिए।
है ना? अ, अ, मतलब यहाँ पे भारत में भारत में बोलने की जो फ्रीडम है वो रहनी चाहिए, है ना?
जो जिसको मानता है वो वो आजादी।
बिल, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, दो सौ परसेंट,
आजादी रहनी चाहिए भारत में, है ना?
दो सौ परसेंट सर, बिल्कुल रहनी।
तो मतलब हम जो मतलब मतलब जो भी मूर्खतापूर्ण बातें हैं एटलीस्ट उसके बारे में तो हमको बोलना ही चाहिए, और कुछ नहीं तो।
एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल होना चाहिए। मैं बिल्कुल समर्थन करता हूँ इस बात का, क्यों नहीं होना चाहिए।
हम्म।
अगर ये नहीं होता, मैं तो बाबा राव को, बाबा साहब को इसलिए मानता हूँ कि उन्होंने एक्चुअल में जो एक्चुअल, हाँ बाबा साहब ही बोल रहा हूँ, एक्चुअल में जो आजादी जो दी है उन्होंने ही दी है।
बाबा साहब। हम्म। हम्म हम्म।
फ्रीडम ऑफ स्पीच की आजादी उन्होंने दी है।
हम्म।
कानून लेके आए, ये वाला संविधान में ये कानून बनाया है, freedom of speech, freedom of expression, मतलब जो भी है, इतनी अच्छी अच्छी उन्होंने वो लेके आए हैं।
हम्म हम्म। hmm.
मैं तो बहुत मानता हूँ। लेकिन मेरा सिर्फ एक सिर्फ एक सिर्फ जो छोटा सा वो है ना, अ, जो मैं आपको
हम्म। अच्छा चलो समझ गए सर, वो सब मैं, हाँ वो ठीक है, बढ़िया, आप वो बहुत अच्छी बात की।
हाँ,
सर ये अमेरिका कहाँ पे?
हाँ,
अमेरिका कहाँ पे? अमेरिका
अमेरिका मतलब कहाँ पे, क्या यूरोप?
कहाँ पे? अमेरिका यूरोप में?
आई थिंक पता नहीं अमेरिका में, मतलब इसका कहने क्या मतलब है आपका, मैं समझा नहीं। अमेरिका
मतलब अमेरिका जो कंट्री है ना, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, कहाँ पे ये?
कहाँ पे है मतलब?
गलत भी बता दोगे मैं सही कर दूंगा, आप एक गेस मार लो ना।
यूरोप होगा।
यूरोप, यूरोप में नहीं है, नॉर्थ अमेरिका करके एक, नॉर्थ अमेरिका करके एक दूसरा कॉन्टिनेंट है वहां पे।
हाँ यूरोप मेरे, हाँ हाँ अच्छा अच्छा ठीक है।
लेकिन अब अब चूंकि aryasamaj के हो ना भैया, स्क्रीन शेयर कर दे थोड़ा सा यार, ये यार ये वाला बात अच्छा आया था यार। हाँ सर, ये दसवें समुल्लास में, और आपने खुद ही कहा सर, देखिए कि जो मूर्खतापूर्ण बातें हैं तो उसके ऊपर तो हमको बोलना ही पड़ेगा ना, है ना। और ये तो हमारा संविधान भी कहता है, The Realist Azad भाई ने बताया कि वही एक साइंटिफिक temperament को डेवलप करने की हमारी Fundamental Duty है ना, कर्तव्य है भाई हमारा।
बिल्कुल बोलना पड़ेगा बिल्कुल।
तो ये तो इसमें तो ये दयानंद सरस्वती जी लिख रहे हैं कि अर्थात एक समय व्यास जी अपने पुत्र शुक और शिष्य सहित पाताल, अर्थात जिसको इस समय अमेरिका कहते हैं, उसमें निवास करते थे।
हाँ कर सकते हैं हमारे।
तो ये दयानंद सरस्वती जी पाताल को अमेरिका बोल रहे हैं सर, मतलब कैसे?
नहीं नहीं, ये ये इसको मैं नहीं मानता। देखो जो चीज मैंने पहले ही बोली गलत है, ठीक है। ये ये सच, ये किसने मतलब प्रूफ किया कि दयानंद जी ने ये लिखा?
ये गलत है ना मतलब?
हाँ हाँ, ये क्या मतलब जिसका कोई तुक नहीं बनता वो तो गलत है ही।
ये तो सर इनके सत्यार्थ प्रकाश में ना, ये सत्यार्थ प्रकाश में है। सत्यार्थ प्रकाश का दसवां समुल्लास, समुल्लास पे, पेज नंबर 280 में लिखे हैं, ये देखिए सामने में, और किंडल है, किंडल ही बुक है, तो मैं तो कोई पीडीएफ भी नहीं दिखा रहा हूं आपको। तो ये अमेरिका मतलब अपना क्या पताल वताल है क्या सर?
नहीं नहीं, मैं बोल तो रहा हूँ, जो चीज मैंने आपको पहले ही बोल दी, वो जो चीज गलत लिखी है वो गलत है।
गलत लिखी है ना?
हाँ बिल्कुल गलत लिखी है, जो चीज गलत है वो गलत है, मैं उसके ऊपर कायम हूँ, लेकिन कोई धर्म।
अच्छा। अच्छा अच्छा सर, मैं मैं हाँ सर सुनो ना, सुनिए ना, अरे सुनिए ना, लेकिन तक मत जाओ ना प्लीज मेरे प्यारे भैया। अच्छा ये बात आपको ऐसा लग रहा है कि मतलब ये गलत ही नहीं, मूर्खतापूर्ण बात भी है?
हाँ बिल्कुल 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 है।
मूर्खतापूर्ण। अच्छा, मूर्खतापूर्ण बात को कहने वाला आदमी क्या होता है सर?
बेवकूफ होता है, और क्या होता है वो।
तो क्या मैं स्वामी दयानंद सरस्वती को बेवकूफ कह सकता हूं इस एक स्टेटमेंट को पढ़ के?
नहीं नहीं नहीं, यही तो गलत है ना। यही चीज तो गलत आ रहे हो ना, मैं आपकी सारी बातों पे एग्री कर रहा हूँ।
यही तो, अरे तो सर अभी तक आप मेरे साथ एकदम ठीक ठाक चले। सर आप एकदम, मैं अभी मेरे साथ ठीक ठाक चले, मैंने आपको दिखाया सत्यार्थ प्रकाश में लिखा है, मैंने आपसे पूछा अमेरिका कहाँ है, तो चलिए आपने थोड़ा सा ही गलत बता दिया, मैंने उसको ठीक कर दिया, उसमें कोई बात नहीं, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
फिर मैंने आपको ये भी बोला भाई कि जो ऐसी बातें हैं कि जो मेल जोल नहीं खाती तार्किक बुद्धि से, उनको विरोध करना चाहिए, उनके बारे में लोगों को खुल के बताना चाहिए।
हम्म
आपने कहा हाँ बिल्कुल ये तो होना चाहिए। फिर मैंने आपको ये भी दिखाया कि भाई सत्यार्थ प्रकाश में लिखा है कि अमेरिका पाताल लोक, आपने कहा हाँ ये तो बहुत ही बेकार बात है।
हम्म।
मैंने आपसे ये भी पूछा कि क्या ये बात को मैं मूर्खतापूर्ण कह सकता हूं, आपने कहा हाँ आप कह सकते हो। फिर मैंने बोला भाई मूर्खतापूर्ण वाले को मूर्ख कहना है तो यहाँ पे क्यों डलक गए सर?
नहीं, मैं बता रहा हूँ ना, मुझे इसका इसका रेफरेंस और ये इसमें कहाँ
अच्छा, जो मूर्खतापूर्ण बातें करता है उसको हम आम बोलचाल की भाषा में क्या कहते हैं, सिर्फ ये जानना चाहता हूं मैं।
बेवकूफी बोलते हैं मेरे हिसाब से तो बेवकूफी होगा।
बेवकूफ बोलते हैं। तो स्वामी दयानंद सरस्वती बेवकूफ नहीं है?
या फिर वो या फिर कोई। नहीं नहीं, मैं यही तो आपको गलत बोल रहा हूँ ना, आप मेरी बात को सुनिए। मैं ये बोल रहा हूँ कि ये जो चीज लिखी है और ये सही नहीं है, मूर्खतापूर्ण बात है, ये गलत है।
हाँ। हम्म। सर ये कैसी अजीब सी बात आप नहीं कह रहे हो, आप कह रहे हो कि ए, हाँ
लेकिन ये बात आप कैसे कह सकते हो कि सुनो
नहीं नहीं, आप आप अजीब बात कर रहे हैं सर, थोड़ा सा प्लीज मेरे प्यारे भैया।
मेरी, एक मिनट मेरी बात सुन लीजिए, मैं ये बो-
जब आपने ये कहा ना कि मैं अपने किसी ऐसे दोस्त को बुला के लाऊंगा जो बौद्ध धर्म जानता है, तभी मैं समझ गया था सर। मेरे को पता है केंचुली छूटने में टाइम लगता है, वो मैं जानता हूं, उसी समय समझ गया था मैं। अब देखिए इसको ऐसे समझिए, आप कह रहे हैं A is equal to B, ठीक है, B is equal to C, लेकिन A is equal to C नहीं कह पा रहे हो आप।
अरे
ए जो है बी के बराबर है, बी जो है सी के बराबर है, तो भाई लॉजिकली ए और सी एक बराबर होना चाहिए ना।
नहीं, आप मेरी बात को सुन तो लीजिए, मैं तो।
आप ये कह ही नहीं पा रहे हो यहाँ पे।
हाँ अब मैं, नहीं नहीं, मैं आप मेरी बात पूरी तो करने दीजिए ना। आप पहले एक बार मेरी पूरी बात होने दीजिए। मैं ये ये नहीं कह रहा, मैं तो आपकी बात पे एग्री कर रहा हूँ, लेकिन जब आपने ये बोला कि स्वामी दयानंद ने अ, ये बेवकूफ हैं ये बोलो, तो मैं ये कैसे बोल सकता हूँ और ये कैसे आपके पास प्रमाण है कि ये चीज जो है स्वामी दयानंद जी ने लिखी है?
जी। हम्म। हम्म।
इसका प्रमाण आपके पास कहाँ है?
तो ये किताब किसकी है सर? ये किताब किसकी है?
इसके राइटर स्वामी दयानंद जी हैं।
ये कौन है ये? तो और कौन है ये? ये जो ये जो अंकल बैठे जिनके पीछे से बत्ती जल रही, पीछे ये कौन है? ये, ये, ये किसका चेहरा दिख रहा है यहाँ?
कहाँ लिखा है, कहाँ लिखा है स्वामी दयानंद जी राइटर हैं इसके?
भाई सत्यार्थ प्रकाश महर्षि दयानंद सरस्वती, आपको ये नहीं पता है सत्यार्थ प्रकाश किसने लिखी है, क्यों और कैसे भी लिख डाला है उन्होंने पूरा।
देख लीजिए भाई।
हाँ,
हम्म।
आपको ये नहीं पता है अभी तक?
भाई आप डिनाई करने के चक्कर में ना सुनिए ना साहब, आप
ये लिखा है कि ये आ,
ओ भैया ब्रजेश नागपाल जी।
डिनाई करने के चक्कर में ना बहुत आगे जा चुके हैं आप।
हाँ न्यूटन जी, और इनको बता दें ब्रजेश नागपाल जी, इसमें ये दयानंद सरस्वती के जो चेले हैं उनके साथ वार्तालाप है, ठीक है, वो लिखा गया है।
हम्म, सही बोले न्यूटन सर।
जैसे बाबा साहब की राइटिंग एंड स्पीचेस जो होती थी उनको किताब का रूप दे दिया गया, तो इस तरीके से इनकी जो वार्तालाप है,
तृतीय समुल्लास में है ना, ये देखो ना, ये देखो प्रश्न, क्या स्त्री और शूद्र भी वेद पढ़े?
वार्तालाप भी देखो, प्रश्न
हाँ यही तो वार्तालाप है पूरा जो तृतीय समुल्लास है ना आजाद, आप जो कह रहे हो।
वार्तालाप है वो दयानंद स-, हाँ दयानंद सरस्वती का है।
हाँ हाँ
और इनको वो भी पेज दिखाऊं क्या भाई, जिसमें दयानंद सरस्वती ने ये कहा है कि सूर्य पर बकरे आदि रहते हैं, इंसान बकरे आदि रहते
हाँ हाँ बिल्कुल यार, अरे वाह, हाथ
हैं। ये, ये भी,
या
कंगन को आरसी के, ये भी पूछने वाली बात है, दिखाइए बिल्कुल साहब को।
ये, ये भी देखोगे क्या?
हाँ हाँ नहीं नहीं देखोगे क्या, दिखाओ ना आप,
नहीं नहीं
अच्छा नहीं दिखाता हूँ, रुको रुको मैं वो
देखेंगे वो।
मैं दिखा दूँ क्या?
खोजता हूँ पेज। हाँ न्यूटन जी वो पेज आपके पास पड़ा है, आप, आप खोज लीजिए।
मतलब इन्होंने ये, मतलब ये कह रहे स- द- सत्यार्थ प्रकाश ही दयानंद सरस्वती ने नहीं लिखी भाई।
हाँ, पीडीएफ में।
अरे बाप रे, बड़ा आगे निकल गए यार डिफेंड करने। न्यूटन सर आप सही पकड़े।
नहीं नहीं, ऐसा है देखो मेरे को,
मैं ना वैसे न्यूटन सर एक बात बताऊं, हाँ सर एक सेकंड रुकिए ना प्लीज, मैं और न्यूटन सर बात कर रहे हैं आपस में, आजाद भाई ये निकाल रहे हैं।
हाँ, बोलिए, बोलिए।
क्या होता है न्यूटन सर, सांप ना केचुली बाद में छोड़ता है थोड़ा सा, पता है ना आपको, तो टाइम लगता है छोड़ने में। ये हम आपस की बात कर रहे हैं ना भाई, कॉलर सर से इसका कोई लेना देना नहीं है भाई।
सही बात है।
हाँ
नहीं नहीं, आपकी आजादी
हम्म।
हाँ चलिए मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया,
है भैया, मेरी भी आजादी है बोलने की, आपकी भी
अष्टम
चलिए
आजादी।
समुल्लास है, अष्टम समुल्लास।
हाँ हाँ आप बोलिए सर, आपके पास आजादी, आजादी आपने इतनी आजादी ली कि आपने बोल दिया कि दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश ही नहीं लिखी है भाई।
चलिए मिल गया, मिल गया,
इतनी आजादी तो मैंने आज तक नहीं देखी यार किसी की।
चलिए। <laughs> देखिए, देखिए भाई साहब, ये, ये आपको दिख रहा होगा ऊपर, और जूम कर देता हूँ देखिए, अ, वरना दे-, देखिए ये सत्यार्थ प्रकाश ही है, ठीक है, यहाँ पर ये लिखा है और ये पेज नंबर है 190, ठीक है, नहीं सॉरी, अ, 190, हाँ 190 पेज नंबर है
अष्टम समुल्लास में, हाँ।
हाँ 190 है।
ये, ठीक है, हाँ। और अब देख लीजिए यहाँ पर ये प्रश्न आता है, ठीक है, इनके जो शिष्य हैं वो प्रश्न करते हैं स्वामी जी से, अ, सूर्य चंद्रमा और तारे क्या वस्तु हैं और उनमें मनुष्य आदि सृष्टि है व नहीं? तो स्वामी जी कहते हैं ये सब भूगोल और लोक और इनमें मनुष्य आदि प्रजा भी रहती है, क्योंकि पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश चंद्र, नक्षत्र और सूर्य इनका बसु नाम इसलिए है कि इन्हीं में सब पदार्थ और प्रजा बसती है और ये ये ही सबको बसाते हैं जिसके लिए बास के निवास करने के घर हैं, इसलिए इनका नाम बसु है। जब पृथ्वी के समान सूर्य, चंद्र और नक्षत्र बसु हैं, पश्चात उनमें इसी प्रकार प्रजा के होने में क्या संदेह है। देखिए ये भी बोल दिए क्या संदेह है। और जैसे परमेश्वर का यह छोटा सा लोक मनुष्य आदि सृष्टि से भरा हुआ है, तो क्या ये सब लोग शून्य होंगे? परमेश्वर का कोई भी काम निष्प्रयोजन नहीं होता, तो क्या इतने असंख्य लोकों में मनुष्य आदि सृष्टि ना हो तो सफल कभी हो सकता है? इसलिए सर्वत्र, इन्होंने तो ये कह दिया सर्वत्र मनुष्य आदि सृष्टि है, मतलब हर जगह ही मनुष्य <laughs> आदि सृष्टि है। अब
हम्म।
मतलब नाम अगर सेम है, अगर चीज़ों का नाम अगर सेम है, तो वहाँ भी मनुष्य रहते हैं, इसका मतलब पूरा मेन सार यही है।
बताइए भाई साहब। हम्म।
हाँ।
अब बताओ सर।
है ना? देखिए ना यही लिखा हुआ है, सभी का नाम इसलिए एक जैसा है, इसलिए सब में प्रजा बसती है, खत्म हो गई बात।
हम्म।
तो ये इनका लॉजिक था भई।
और ब्रिजेश भैया आप किसी बौद्ध धर्म
अब ब्रिजेश
एक-
को के बारे में जानता है उसको लाके यहाँ क्या करोगे यार? हम तो कोई बौद्ध है नहीं, तो हमको क्या वहां से आप डिबंक करना चाह रहे हो तो हम होंगे नहीं ना। मेरे को डिबंक करो ना आप, साइंस के
हम्म।
नहीं नहीं, एक्चुअली ऐसा है,
रास्ते से आके डिबंक करो, लॉजिक और रीजन से डिबंक करो मेरे को, ऐसे कुछ करो ना, मतलब इस तरह कोई प्रयास अगर हो।
हम्म।
आप तो इतने अच्छे भाई हो हमारे।
बौद्ध धर्म की बात नहीं कर रहा, फिलोसफर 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 वो फिलोसफर की बात कर रहा हूँ मैं,
हम्म हम्म।
अच्छा भाई यहाँ पर
बौद्ध ये नहीं कह कि बुद्धिस्ट की बात।
देखिए आजाद, वैसे ना ये भाई हमारे बहुत अच्छे हैं, एक चीज है इनके में टॉलरेंस है।
चलिए छोड़िए, ये ये छोड़ दीजिए। हाँ, हाँ। हाँ।
अच्छा सर, मैं एक चीज और पूछना चाह रहा था थोड़ा सा।
अच्छा इस पे जवाब तो ले लो भाई इनसे, इस पे जवाब तो ले लो, क्या कहना है?
हाँ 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 हाँ, सॉरी सॉरी आजाद, हाँ इस पे जवाब आप दे दीजिए फिर मैं पूछूंगा।
हाँ, हाँ, स्वामी जी का ब- ये, ये जो स्वामी जी ने कहा है और ये स्वामी जी की किताब स्वामी जी ने खुद लिखी है, उनका ही जो वार्तालाप है उनके शिष्य के साथ वो इसमें चल रहा है। तो अब क्या कहेंगे ब्रजेश जी, जब इस तरीके की किताब आज भी छापी जा रही है तो ये धार्मिक जो लोग हैं इनकी मानसिकता देखिएगा कि क्या ये साइंस नहीं पढ़ते, या ये भी मानते हैं कि 5500 डिग्री सेल्सियस वाले सूर्य पर जहां पर कोई भी मेटल कितनी ही कठोर क्यों ना हो, उसको मेल्ट होकर पानी जैसा होने में, तरल होने में सेकंड्स नहीं लगते, और वहां पर ये 5500 डिग्री सेल्सियस पे ये मनुष्य आदि को रख रहे हैं।
देखिए,
अब बताइए सर इसको क्या कहें?
नहीं, ये लॉजिक नहीं बनता, ये तो मैं कह रहा हूँ आपको, ये तो लॉजिक बनता ही नहीं है। मैं तो आपके साथ है कि इस बात के लिए, लेकिन मैं, मेरा मेन बात जो, हाँ,
हाँ, तो फिर क्या कहोगे सर ऐसी किताब लिखने वाले को क्या कहोगे सर? ऐसी किताब जिसने लिखी क्या कहोगे फिर? अब जब मान लो सर अगर हमें किसी चीज का ज्ञान नहीं है तो यार क्या जरूरी है कि हम उस चीज का ज्ञान झाड़े जब हमें नहीं पाई, नहीं पता किसी चीज के बारे में?
लेकिन मुझे,
क्या जरूरी है हम उस चीज का ज्ञान झाड़े?
हाँ नहीं, वो, हाँ वो ठीक बात है।
अगर हमें रॉकेट साइंस नहीं आती है और हम कुछ भी, अ, कुछ भी रॉकेट के बारे में अनाप शनाप ब- गपोड़ने लगे तो क्या मतलब रह जाएगा? मतलब फिर लोग हम पे हंसी उड़ाएंगे ना, हम मेरा मजाक बनाएंगे ना।
नहीं वो ठीक, हाँ मैं तो मैं बिल्कुल बिल्कुल मैं तो वो कह ही रहा हूँ आपको, लेकिन मेरा मेन जो है ना थोड़ा जो मेरे अंदर कंफ्यूजन है वो यही है कि इसका प्रमाण मुझे नहीं समझ में आ रहा कि ये अ, जो है राइटर इसके स्वामी दयानंद जी हैं, मुझे वो है। और मुझे चलो मैं थोड़ा research करके
अरे भैया स्वामी दयानंद जी ही हैं। स्वामी दयानंद जी ही हैं भैया, ये दिखाया भी मैंने उनका ही संवाद है।
अच्छा मैं एक और चीज आजाद अगर आप पूछ लियो तो, और बहुत टॉलरेंस है भाई में हमारे, ये बहुत अच्छी बात लगी सर आपकी मेरे को।
हाँ। हाँ, हाँ, पूछ हाँ।
सर एक थोड़ा सा ना पर्सनल क्वेश्चन पूछूंगा, सॉरी मतलब आप बुरा नहीं मानिएगा, मतलब ऐसा कुछ पर्सनल नहीं है, मतलब नॉर्मल एक मैन टू मैन कॉन्वर्सेशन जैसे होता है ना, पूछ लो ना।
हम्म हम्म, बोलिए बोलिए।
हुँ, हुँ।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल पूछिए।
सर जब आप अ, जी अ, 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 जब आप सुसु करते हैं तो आप अ, मतलब जो अपना पीनस है उसको छूते हैं कि बिना छुए सुसु कर लेते हैं?
हम्म हम्म। <laughs> यार ये लॉजिक वाली बात कोई कर, मुझे ये देखो इस बात पे हंसी आ रही है, आप मतलब इसका क्या मतलब है यार? कोई करता है छूता है कोई नहीं छूता कोई कर...
मैं पूछ रहा हूं, मैं कुछ कारण से पूछ रहा हूँ सर। आप देखिए आ, एक बार एक बात बता रहा हूँ, घंटों ह- मतलब सैकड़ों घंटों हो गए, अगर मैंने किसी से कोई सवाल को पूछा है तो उसके पीछे जरूर कोई कारण होता है ना। मैं आपसे पूछ रहा हूँ, बस हाँ या ना बताइए, आप छू के क- करते हैं कि नहीं करते, बस यही पूछा मैं।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
भैया मेरा स्क्रीन शेयर कर दे।
हाँ बोलता हूँ बोल।
<laughs>
ये सर
अब इसका लॉजिक भी तो बताओ ना, मैंने हाँ बोल दिया।
हाँ लॉजिक तो अब ये तो द्वितीय समुल्लास में दयानंद सरस्वती जी महामानव दयानंद सरस्वती कहते हैं कि उपस्थेंद्रिय से स्पर्श और मर्दन से वीर्य की क्षीणता नपुंसकता होती है और हस्त में दुर्गंध भी होता है, इसलिए उसका स्पर्श ना करें। तो अगर आप अपनी उपस्थेंद्रिय को स्पर्श कर रहे हैं ना, तो वो कह रहे हैं कि भाई ये ना करें, इसको करने से नपुंसकता हो जाएगी, क्षीणता हो जाएगी। तो देखो आप थोड़ा आप aryasamaj हो, आप आप बिना छुए कोई ऐसा सिस्टम निकालो, मतलब कोई चिमटा इमटा जैसी भी चीज होती है ना, उसको निकाल के थोड़ा आप देखो कुछ
जैक
नहीं नहीं,
ऐसा भी होता है
लगवा लो भाई।
अरे भैया
बाथरूम में एक चिमटा रख लिए अपना। नहीं चूंकि भाई बहुत टॉलरेंस
जैक लगवा लो भाई।
मैं आपको
है इनके अंदर में, मैं सिर्फ इसलिए पूछा है सवाल।
भाई जैक जैक का कोई उपाय बता दो ना इनको।
देखो मैंने आप
नहीं चिमटा डालो ना सीधा।
जैक वगैरह।
अरे यार आप यही तो बात है ना, देखो आप जो है ना ये बातें करके किसी और को मतलब ऐसे ये थोड़ा सा आप
हम्म।
अरे तो आप ये उसी में लिखा है ना यार।
भी इसको मतलब अपने ध्यान रखना चाहिए ऐसे बात।
नहीं सर देखियो, हम तो आपको बहुत प्यार करते हैं, आप हमारे प्यारे भाई हो, लेकिन आप देखो आपका स्वामी दयानंद सरस्वती इतना मूर्खानंद है वो कि वो कह रहा है कि भाई अपने पीनस को भी मत छुओ, उसमें से आपको गंध आ जाएगी हाथ में।
यार मैं ये नहीं कह रहा, मैंने तो आपको आते ही बोला है कि जो अगर कुछ गलत लिखा है। मैं यही
तो भाई हाथ को धो ले यार, अब उनके जमाने में नहीं रहा होगा धोना, हो सकता है वो टट्टी पेशाब करके ऐसे हाथ को जो मिट्टी है उसमें
अरे यार।
साबुन नहीं था ना भाई।
रगड़ लेते होंगे, है ना।
साबुन नहीं था ना भाई उनके ज़माने में।
नहीं नहीं,
हाँ, लेकिन आज तो है ना।
वो वो
मुझे एक बात बताओ, ये सारी चीजें, ये सारी चीजें, ये
नमक से धोना पड़ता था।
हम्म हम्म।
सारी चीजें जो हैं, जब मैं अ, aryasamaj को, मतलब मेरे पापा, जब मैं जाता तो ये सारी चीजें मेरे को तो अच्छी अच्छी चीजें सिखाई गई हैं, मतलब जो भी अच्छा था वो सारी चीजें सिखाई गई हैं।
यही तो बात है सर, बस एग्जैक्टली एग्जैक्टली यही बात है कि आप लोग को ना जितना मीठा मीठा है वो गप्प गप्प करवा दिया गया है, ठीक है। अगर आप लोगों को ये सब बातें या इवन अगर आपने खुद भी पढ़ी होती है ना सत्यार्थ प्रकाश, तो आपको पता चल जाता कि हाँ मैं ये सब जो बातें कह रहा हूँ वो सत्यार्थ प्रकाश में लिखी हुई है ना।
हुँ, अच्छा न्यूटन जी कुछ कहना चाह रहे थे। हाँ, न्यूटन जी।
हाँ ये
हाँ हाँ।
मैं इतना ही कह रहा हूँ आपसे अ, मंगल जी, आप इस चीज़ को समझिए कि कहाँ तक आप डिफेंड करेंगे।
ब्रजेश ब्रजेश हैं ये मंगल जी नहीं।
आ अच्छा नहीं, ब्रिजेश मंगल लिखा है नाम आगे।
न्यूटन जी क्या हो गया नागपाल लिखा है।
नागपाल नागपाल, अरे नहीं, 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 वो मैं थोड़ा शॉर्ट नागपाल है,
नागपाल।
हाँ।
ओके, ओके, मंगल दिख रहा था मेरे को, स्क्रीन छोटी थी मेरी, ओके सॉरी।
हुँ।
तो अ, नागपाल जी एक्चुअली में ऐसा है कि आप समझिए कि आप जिस पर्सन को आप डिफेंड कर रहे हैं, अगर आप उसके जीवन चरित्र को आप देखते हैं, तो वो दारू भी पीते थे, सिगरेट भी पीते थे, घड़ी भी पहनते थे, है ना?
हाँ। हुँ।
न्यूटन सर बहुत एक्सट्रीमली सॉरी, आपको एक सेकंड के लिए बस मैं रोक रहा हूँ, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ सर।
हाँ, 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 बोलिए।
भाई देखो, मैं आज से आर्य समाजियों का नामकरण कर रहा हूँ, उनका नाम है चिमटा, ठीक है दोस्तों, चिमटा नाम है आज से आर्य समाजियों का। हाँ न्यूटन सर, आप जारी रखिए अपनी बात।
हाँ, तो आप आप देखिए वो वो जो अ, वो जो हमारे जो अ, दयानंद सरस्वती जी जो थे, वो अगर आप उनका जीवन चरित्र देखते हैं तो अब वो वो सी वो हुक्का भी पीते थे, है ना? वो घड़ी भी पहनते थे और वो स- दा- मंद भी पीते थे, दारू भी पीते थे वो और वो दारू पी के कई-कई दिन तक तो वो होश में ही नहीं आते थे। ये सब बातें दयानंद आत्मचरित में लिखी हुई है और उन्होंने जो वेदों का भाष्य किया है, वो भी वो संस्कृत के जानकार भी नहीं थे। जब उनसे जब उनकी जब बहस होती है काशी के पंडितों से, तो काशी के पंडित उनको हरा देते हैं बहस में और कई मतलब बहुत बुरी तरीके से हराते हैं। तो आप देखिए, आप जो चीज़ को फ़ॉलो कर रहे हैं, वो आर्य समाजी द्वारा बताई गई है। अगर आप उनकी किताबें आप पढ़ते हैं, इवन आप अ, प- अ, सत्यार्थ प्रकाश भी आप पढ़ते हैं, तो आप उसमें से एक भी अच्छी चीज़ आप उसमें से नहीं निकाल सकते। ये स- ये सत्यार्थ प्रकाश की सच्चाई है। आप उस किताब को शुरू से लेके एंड तक पढ़ें
हुँ।
चलिए मैं,
और उसमें से आप उसमें से कोई
चलिए मैं,
आजाद मेरी स्क्रीन।
5 अच्छी चीज़ें निकाल के बता दीजिए।
सुनिए, चलिए मैं मैं एक्चुअली ठीक है, मैं आपकी बात ठीक है, मैं जो मुझे सिखाया गया, जो मुझे अच्छी बातें बताई गई हैं, वहां तक मेरी नॉलेज थी, बाकी मैं सत्यार्थ प्रकाश को पूरा पढ़ के।
तो अच्छी बातों का स- सार क्या है म- मेरे भाई अ अ, अच्छी मेरे भाई अच्छी बातें ना एक चोर डाकू अ, चोर डाकू, गुंडा, मवाली, मर्डरर भी अच्छी बातें कर सकता है। अच्छी बातें करने से वो अच्छा आदमी तो साबित नहीं हो जाता ना।
हुँ, कुछ अच्छी बातें स अम, होने के वजह से इतनी सारी झूठी बातें थोड़ी ना भूल जाओगे यार, अभी फिर आपको अंधा कुटिल साँप भी दिखाएँगे तो क्या होगा फिर आप?
नहीं नहीं, उनको मतलब सिखाया बातें।
है ना? तो आप अपने विवेक से काम करिए ना, आपको क्यों किसी लाठी की ज़रूरत है?
नहीं नहीं मैं
क्यों किसी आप लाठी को पकड़ के आप चल रहे हैं? आप खुद से भी तो विवेचन करिए, क्यों किसी के बातों पे आप आ रहे हैं?
नहीं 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 नहीं, मैंने तो शुरू में आपके बोला ही है, जो मेरे विवेक पे और तर्क पे जो खरा उतरेगा मैं उस चीज को मानूँगा। ठीक है, बाकी मैं ये मानता हूँ कि मैंने ये चीज नहीं पढ़ी सत्या,
बिल्कुल, आप aryasamaj के आप हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, बोलिए आप बोलिए आप।
जो मैंने ये चीज मैंने सत्यार्थ प्रकाश नहीं पढ़ी, ठीक है, उ- तो मुझे इसकी नॉलेज नहीं है, तो मैं जब नेक्स्ट टाइम आऊँगा तो उसको पढ़ के आऊँगा और फिर आपसे जो है बात करूँगा।
हाँ। बिल्कुल, आप आप सत्यार्थ प्रकाश आप पढ़िए, आप दयानंद आत्मचरिता पढ़िए, आपको कई सारी चीज़ें समझ में आएँगी और और कु- अच्छी बातें बोल देने से वो चीज़ें अच्छी नहीं हो जाती ना, अच्छी बातें तो कोई भी कर सकता है।
ठीक है सर।
है ना? बट उस उ- उनके
ये तरीका भी
नहीं ठीक है सर, मैं
जो आइडियोलॉजी है, है ना?
दिखा दिया बस।
वो वो आप समझिए उस चीज़ को, आपको किसी की लाठी की ज़रूरत नहीं है।
हम्म,
आप अपने विवेक से अगर आप काम करते हैं ना, तो आपको ना aryasamaj की ज़रूरत है, ना आप सनातन की आपको ज़रूरत है।
नहीं हम्म,
सही है? ठीक है सर, मेरे को इतना ही कहना था।
हाँ, नहीं नहीं ठीक है सर, मैं आ, मैं पढ़ के आऊँगा, फिर मैं आ, आपके पास आऊँगा, फिर बात करूँगा। ठीक है, thank you sir.
और thank you sir, thank you, bye.
जी, बिल्कुल सर।
चलिए उपाय भी देखते जाइए चिमटा वगैरह अगर हाँ।
Okay okay.